जिले के ब्लोक तेंदू खेडा के अंदगरत आने वाले ग्राम जलोन में निवास करने वाले मंगल रैकवार को जहां पुलिस ने अवैद कबजा करने के कारण जेल भेज दिया तो मंगल रैकवार की पत्नी दसोदा रैकवार सुमवार को कलेक्टरेट कार्याले पहुंची और पर्शार्शन से पती को छुडाने की गुखार लगाने लगी जब उसके किसे ने नहीं सुनी तो वहाँ आपने उपर डीजल डालकर आत्महत्या करने का प्रयास करने लगी जिस पर तत्परता दिखाते हुए पुलिस ने डीजल की कैन को जब्त कर लिया और आत्महत्या होने से बचा लिया और वहीं पत्नी का कहना है कि जब तक हम घर नहीं जाएंगे जब तक हमारे पती को जेल से रिहाने ही किया जाता कि अव जोड देया है कि अब है इसी वज़े से हम अहीं पर रहा हैं ने जोडेशा नहीं जोड़ट करहें अपने दोर्ट लगानी का प्रयास किया देखने थे मारे है अब आपने कोसिस की है हम जहर खाने लगाएंगे हम नहीं पर मरेंगे और हमापती को रहा कर दीजिए अब यह अब आपने केरोफी में डालने की कोसिस की है कि बोटल में क्या रखी थी अब उसमें लग विए अधिकार लोगों से बहुत परेशान हों का सुनते नहीं हम लोग की गरीबाद में मंजूरी करते खारते हैं रहते हैं बच्चों पालते हैं कोई सुनबाइद नहीं होती हम लोग की डाट पड़कार कभगा देती हैं मेरं उनने पैसा खाया बहुत है जी अब बता बना उनको सब बता ऐस भी खाया था शर्पंच लोगों और पैसे लिए उनके लाने के पारण्ट काट तो इसलिए हमां पती को बारंट काट जेल भीजवा दियां कौन है सर्पंच सुरेश जैन है सचे उसर पंच सब लोग मिले है सब लोगों नजब अलस्ति से हमापती को जेल विजवा दिया पात दिन होगा याज अगर नहीं छोड़ा जाएगा तो क्या करेंगे आगे यही पर रहेंगे और आत्मात्य करेंगे यहीं पर रहें कितना समय हो गया आपको कि दो ती नक महीं नहीं हो चुके हैं जब भी हम अधिकारों इने परिशान करों तो प्रेसे ले ले थे हम लोग से और पिर सुनाय नहीं करते हम लोग हमारी रेकवार समाज के वासा थी मंगल रेकवार जो 32 पुटकी जगाह पर कभजा करी हुए हैं और उसको कभजा हटाने के लिए उनके दौर असकी गरबतारी की गया उसको जेल बेज दे गया जहां एक और मद्यपरदेश की सिवराज सरकार कहती है जो सरकारी जमेनी पर कावेज हैं उनके यह लिए हम पट्टा देंगे लेकर उनके सरकारी के उनके समाज की बंदू के बेजता है और लिखत में आजस दो तब रहाई करेंगी और हम लोगे निए निए पर नहीं होता है तो हम अपने आतमता कर सकती हैं अब यहां आप कलेक्टर के पास क्या मामली करा दो माहगे निशी रूप से और में सामको बुकमत्री सभी बात करें कि हम लिए यह यह दिम